गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम चर्चा करेंगे बीकॉम पार्ट सेकंड ईयर के अंतर्गत EAFM first Rajasthan में आर्थिक पर्यावरण के अंतर्गत राजस्थान के आर्थिक विकास में बाधाएँ क्या-क्या है, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। देखिए, यद्यपि योजना काल में राज्य का तेज़ी से आर्थिक विकास हुआ है, किंतु प्रतिकूल भौगोलिक वातावरण, कृषि के लिए पानी की कमी, औद्योगिक पिछड़ापन, शक्ति के साधनों का अभाव, जनसंख्या में तीव्र वृद्धि आदि के कारण राजस्थान का तीव्र आर्थिक विकास नहीं हो पाया है। और इन सब के लिए निम्न बाधाएँ हैं जो जिम्मेवार हैं। जैसे सर्वप्रथम भौगोलिक बाधाएँ। राजस्थान के विकास में आने वाली जो मुख्य भौगोलिक बाधाएँ हैं वो इस प्रकार से हैं। विशाल किंतु सूखा रेगिस्तान, यानी भारत के कुल क्षेत्रफल के 10.4% भाग में राजस्थान है। उसका क्षेत्रफल 3.42 लाख वर्ग किलोमीटर है, किंतु उसका बहुत बड़ा भाग 2.08 लाख वर्ग किलोमीटर सूखा मरुस्थलीय क्षेत्र है, जो राज्य के 12 जिलों में फैला हुआ है। वर्षा की कमी, सिंचाई सुविधाओं का अभाव, उद्योग धंधों का अभाव और प्रतिकूल जलवायु के कारण इस क्षेत्र के लोगों का जीवन यापन कठिन है। दूर दूर फैली जनसंख्या, कम घनत्व, निरंतर अकाल एवं सूखे की चपेट में आने से गरीबी एवं दरिद्रता व्यापक स्तर पर विद्यमान है। इसी तरह से मानसून की अनिश्चितता और अपर्याप्तता भी एक बहुत बड़ी बाधा रही है। वर्षा की कमी के कारण पेयजल व सिंचाई के लिए जल उपलब्ध ही नहीं हो पाता है। उसी तरह से जल संसाधनों का नितांत अभाव भी है। जहां राजस्थान में भारत के कुल क्षेत्रफल का 10.4% भाग है, वहां जल संसाधनों का केवल 1% भाग ही है। तो पेयजल की भी विकट समस्या हमारे यहाँ बनी रहती है। अकाल एवं सूखा पड़ना राजस्थान में सबसे बड़ी बाधा है, यानी पैंसठ पिछले पैंसठ वर्षों की अवधि में छप्पन वर्ष न्यूनाधिक अकाल एवं सूखे के वर्ष रहे हैं। राज्य के बजट का एक बड़ा भाग अकाल एवं सूखे की समस्या से निपटने में लग जाता है। इसी तरह से कृषि विकास में भी बाधाएं हैं, यानी राजस्थान एक कृषि प्रधान राज्य है, किंतु कृषि क्षेत्र में सिंचाई साधनों का अभाव, मानसून की अनिश्चितता, अपर्याप्तता, वित्त साधनों का अभाव, किसानों की गरीबी, ये सारी की सारी बाधाएँ हमारे राजस्थान में विद्यमान है। और प्रमुख बाधाएँ जो कृषि विकास में हैं, वो मानसून पर अत्यधिक निर्भरता एक बहुत महत्वपूर्ण बाधा है और मानसून हमारा अनिश्चित होता है। इस तरह से सिंचाई साधनों का भी अभाव हमारी महत्वपूर्ण बाधा है। भूमि सुधारों की जो गति है वो भी बहुत धीमी है, यानी राज्य में जागीरदारी एवं जमींदारी प्रथा का अंत कर दिया गया है, फिर भी काश्तकारी सुधार अधिनियमों के प्रभावी क्रियान्वयन के अभाव में कृषक मजदूरी करने के लिए विवश है। भूमि का असमान वितरण भूमिहीन किसानों को शोषण की ओर से ढकेलता है। इसी तरह से कृषि संसाधनों की कमी भी एक बहुत बड़ी बाधा है और कृषकों की गरीबी तो एक महत्वपूर्ण बाधा है ही है। और इसमें हम देखते हैं कि पंचवर्षीय योजनाओं में वित्तीय सहायता के द्वारा उन्नत कृषि के लिए प्रेरणा दी गई है, पर उनकी आवश्यकता के मुकाबले में बहुत कम है। अतः कृषि विकास में एक यह भी महत्वपूर्ण बाधा है। पशुधन की समस्या भी हमें देखने को मिलती है। राजस्थान में देश के पशुधन का लगभग 35 प्रतिशत भाग होने से वह धनी, किंतु पशुओं में कई प्रकार की बीमारियों से अकाल मृत्यु, चिकित्सा सुविधाओं की अपर्याप्तता और चारे व पानी की कमी के कारण पशुधन का उपयोग नहीं हो पाता है। यातायात सुविधाओं की कमी भी है। राज्य का क्षेत्रफल विशाल है, किंतु सड़कें, रेलें और वायु परिवहन साधनों का उस अनुपात में विकास नहीं हो पाया है। क्षार की समस्या भी हमें देखने को मिलती है कि राज्य के कुछ क्षेत्रों में पानी की अधिकता से लगभग 10 लाख हेक्टेयर भूमि क्षार युक्त एवं लवणीय हो जाने से कृषि के लिए वो अनुपयुक्त भी हो गई है। तो ये सब महत्वपूर्ण बाधाएँ हमें कृषि विकास में भी देखने को मिली है। और जहाँ तक औद्योगिक विकास की समस्या है, देखिए राजस्थान यद्यपि प्रमुख उद्योगपतियों की जन्मस्थली रहा है, इसमें कोई शक नहीं है, किंतु यहाँ आधार संरचना के अभाव, पूंजी की कमी, विद्युत शक्ति का अभाव, उद्योगों के प्रति सरकारी नीति में उदासीनता, कुशल श्रम की कमी, बाजार का अभाव आदि के कारण जो है योजनाबद्ध विकास के पैंसठ वर्ष के बाद भी राज्य औद्योगिक दृष्टि से पिछड़ा हुआ ही है। इसकी कई कारण हैं। आधारभूत संरचना का अभाव हमारे राज्य में, और आधारभूत संरचना अगर विकसित हो जाती है तो उद्योग व्यापार पनपने की संभावना बढ़ जाती है, लेकिन इसका अभाव हमारे राज्य में है। राज्य को अपनी आवश्यकता की पूर्ति यानी विद्युत की पूर्ति के लिए भी, इवन विद्युत की पूर्ति के लिए भी पड़ोसी राज्यों से क्रय करके करनी पड़ती है। इसी तरह से उद्योगों एवं खनिज विकास पर कम ध्यान दिया गया है। सरकार ने उद्योगों एवं खनिजों के विकास पर अब तक बहुत ही कम खर्च किया है। ठीक है, तो ये भी एक बहुत बड़ी बाधा है। उद्योगों के विकास के लिए पूंजी की कमी भी सबसे बड़ी बाधा है। सरकारी नीति भी उदासीन है आपके औद्योगिक विकास के प्रति। योजना काल के प्रारंभिक वर्षों में सरकारी उदासीनता के कारण उद्योगपति राज्य की ओर आकर्षित नहीं हो पाए हैं। औद्योगिक रुग्णता, राजस्थान में बीमार औद्योगिक इकाइयाँ काफ़ी मिल जाएगी और उनमें वित्तीय संस्थाओं का धन फंसा है, उत्पादन कार्य भी नहीं हो रहा है, उससे भावी औद्योगिकरण में बाधाएँ उत्पन्न होती है। श्रम संबंधों की समस्या भी हमारे यहाँ महत्वपूर्ण है। औद्योगिकरण में बाधा उत्पन्न करने वाली एक महत्वपूर्ण समस्या है, क्योंकि इंडस्ट्रियल रिलेशंस जो है वो सौहार्दपूर्ण यदि रहते हैं तो उस उद्योग व्यापार में आपकी हड़तालें नहीं होती और जो है उत्पादन में रुकावट नहीं आती और औद्योगिक विकास तीव्र गति से होता चला जाता है। लेकिन श्रम संघ अपने स्वार्थी लक्ष्यों के कारण उद्योगों में हड़तालें और विवादों को जन्म देते रहे हैं, जिससे उद्योगपतियों को उद्योग स्थापना में हतोत्साहन ही होता है। विद्युत शक्ति की निरंतर बढ़ती कमी और ऊँची कीमत, राजस्थान में विद्युत शक्ति का अभाव रहा है, जो उद्योगों के विकास में बाधक है। इसके अलावा विद्युत की दरें भी काफ़ी बढ़ा दी है, जो औद्योगिक उत्पादन लागत में वृद्धि कर औद्योगिक उत्पादकों की मांग एवं प्रतिस्पर्धात्मक शक्ति को कम करती है। तो ये सारी की सारी बाधाएँ जो है औद्योगिक विकास में रुकावट बनी हुई है। और इसी तरह से आगे जनसंख्या संबंधी बाधाएँ, राजनीतिक बाधाएँ और अन्य कई बाधाएँ जिनके बारे में हम अगले व्याख्यान में चर्चा करेंगे। Thank you.